अच्छ इफ्रेक्टर नूमर टू है यह कॉईल है यह मैगनेट है हम मैगनेट को मूव करें इस पोजिशन तक लेकर आरे हैं अब मैगनेट मूव हो रहा है तो अब डिफ्लेक्शन होती है अब इसका पॉइटर दोर्ता यहांई करन डेटक्ट करता कीउ कि इससे पहले वाली फेक्टर में मैगनेट मूव ने कर रहा है staff अब मूव कर रहे चेंज हो रहा है, इसको एक और तरीके से भी कहते हैं, वो क्या है, वो है कि Magnetic Flux Changes, Magnetic Flux में चेंज होने को, एक और तरीके से हम डिस्कराइब कर सकते हैं, कि Magnetic Lines Are Cut, दोनों का मतलब एक जैसे है, जैसे मैंने खाना मांगना है, तो मैं अपनी मदब को कहता हूँ, मुझे भूख लगी, या मैं कहता हूँ, मुझे कुछ खाने को दे, या क्या पक है, कुछ खाने को है, इस सब बातों का मतलब तकरीब नहीं की, तो Magnetic Flux Change होने का मतलब, यही एक Magnetic Lines Are Cut, अच्छा, यहां Cut का मतलब Cross करना है, वो कैसे, वो देखें, यह Magnet है, तो हर Magnet की Magnetic Lines होती है, यह represent करना, तो जब यह आगे तब पहुंचता है, तो यह Magnetic Lines इन Wires को Cross करती हुए हैं, तो Cross करना है, यहां Cut का मतलब Cross करना है, ठीक है तो Magnetic Lines जब Cut होती है, यह नहीं Cross होती है, इन Wires को Cross होती है, तो Flux भी Change हो रहा होती है, इसलिए Flux Change हो रहा हो, और Magnetic Lines Cut, दोनों का एक ही मतलब है, एक्जाम में आप लिखेंगे ना, तो दोनों का एक ही मार्ग देगे, क्योंकि बोथ मीन सेम, ठीक है, तो Magnet के Move होने से Flux Change हो रहा है, यह Important बात, Authentic यही बात है, यहां कि इस तरह भी लिखा यहाता है, तो Lines का Cut होना, मतलब एक ही चीज़ बनती है, अच्छा जी यहां ना, एक खास बात, कि हम Galvano Meter को First Time, अगर हमने कहीं जिकर किया तो यहां, Galvano Meter की Reason क्या है, Galvano Meter में दो खूबी है, एक तो व बहुत छोटे current को भी मयर कर लेता है, डिटेक्ट कर लेता है, तो यहां जो current induced होना, मुफ्त का current है लिए, बहुत ज्यादा नहीं होगा, बहुत थोड़ा होता है, तो उसको detect करने के लिए, छोटे current को detect करने के लिए, speciality इसकी दूसरी reason है, इसमें middle में 0 एक तरफ positive values है, एक जोटे के लिए, फीक है, अच्छा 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 एक खास बात ही हाँ, जो कि बहुत important है, exam में question भी एगी, कि जब आप magnet को move करते हो, तो यह नहीं होता है, एक मरतब magnet को move किया तो आगे दो महीने current आते ही रहा, नहीं, आपने एक मरतब magnet को move किये ना, तो एक मरतबा इसका needle हीले गए, यानि ऐसे हीलेगी, जैसे हम किसी swing को हिलाते है, string को हिलाते है, like this, कि इसे मैं हिलाता हूँ, तो आसास तर रुके वह वहीं आगे सीर, ठीक है, फिर यह रुक जाती है, आसास तर, ठीक है, similarly, कि जब हम एक हंता magnet को हिलाते है, इसके needle में, pointer म deflection आती है, फिर रासतर से 0, एक मरतबा, continuously move करें तो वह होता रहेगा, तो एक मरतबा move करने से momentarily deflection ही, एक मुमेंट के लिए deflection आती है, और फिर 0 हो जाती है, ठीक है, अच्छा थी, factor 3 और 4 बहुत important है, एंदर attention लिए, अच्छा नो, पोल को coil के पास लेकर आ रहे है, फ्लक् तो इसमें current induced होगा, यारी pointer हिलेगा, अब वो किस तरफ हिल सकता है, या तो positive या negative, तो suppose कर लेती है, कि वो positive direction में, आप negative response कर लेती है, लेकिन magnet के करीब आने पर, अगर वो right side पर गया है, तो उसी magnet के north pole के coil से दूर जाने पर, अब deflection negative होगा, अगर यहां left पर होगी, तो फिर इदर right, यहां right हो तो यहां, यहां positive है, तो अभी negative होगी, north के करीब आने पर, अगर positive है, तो दूर जाने पर negative में, रेडिंग्स आरें, और अगर यहां negative होती तो यहां positive, क्यों? अच्छे दी, तो क्या फरक है? हम बार-बार कह रहे हैं के magnet के move होने से flux change हो, किसी भी चीज़ में change क्या होता है? यहां तो value increase हो रही होगी यह decrease हो रही होगी, तो जब magnet करीब लेकर आ रहे हैं, तो इसका effect इस पर जो flux यह effect महुंच रहे हैं, वो increase हो रहे हैं, दूर लेकर जा रहे हैं तो decrease हो रहे हैं, इंक्रीजिंग flux में induced current की direction, जो है decreasing flux में उससे opposite हो, ठीक है, अब इसको different तरीके से हम कर सकते हैं, तो different तरीके क्या हो सकते हैं, आप बार-बार आप देख रहे हैं कि मैं north pole ही रख रहा हूँ, मैंगन कोई move कर सकते हैं, तो इसके लिए और तरीका भी हो सकता है, और वो तरीका क्या है, कि हम north pole को क्वाइल के पास लेके जा रहे हैं, तो यही इस तरह भी तो कर सकते हैं, कि north इदर ही रहने दें, यहां हम पूरा circle नहीं बना रहे हैं, लेकिन situation समझाने के लिए, क्वाइल को north के पास लेज़ें, तो बात एक ही नहीं होगी, अच्छा जो north pole behave करता है, south pole बिल्कुल उसे opposite कर रहे हैं, यानि अगर हम north pole को pass लेकर आ रहे हैं, और suppose कर रहे हैं, जो north के पास लेज़ें, और जो north करेगा south opposite, तो north को creep कर रहे हैं, तो हम south को क्वाइल से दूर ले जाएं, या क्वाइल को south pole से दूर ले जाएं, बात एक ही होगी, current would be in the same direction, अगर इसमें right side पे गया, तो बाके तीनों में भी right side पे जाएं, ie ie, similarly north pole को क्यों से दूर लेके जा रहे हैं, तो यही बात है अब आप north को इदर आधे, क्वाइल को इससे दूर लें ऑँट इजय को रहे हैं, यही बात नहीं कि tuna दूर हूएं आच न ंजब को क्वा打 टूर में जा थी जाए, तो south को क्वाइल का पास ले हो, को साउथ के पास ले हो साउथ पोल की आंसर वड़ भी सेंग अगर इन में से एक में लेफ्ट पर रहे तो बाकि तीनों में भी लेफ्ट तो जितनी डिफरेंस सिचुएशन हो सकती थी तो इस इन माइड प्रेक्टर नमबर फॉर बहुत इंपोर्टनेट हैं हुई है कि हम इमय इफनिफ और ईफ़ इंडियूस हो रही है यह तो रायट होती है लेफ्ट सअपूस कर रेट पर दिए-धर इसंगो में को स्लो मुव करते हैं तो इए मफ कम इंडियूस होते है या सी इधार ब inform lum करते हैं तो यूटि warmth का स्लीप Liberally करते हैं लाज एफ़ अऑफ दी क्य मैगनेट मूव हो रहा तो फ्लक्स यहां भी चेंज हो रहा है तो फ्लक्स यहां भी चेंज हो रहा है तो फ्लक्स यहां भी चेंज हो फर्क क्या है स्लो मूव करने से और फास्ट मूव करने से क्या चेंज मतलब आ रहा है हुआ यह के बिठा है फ्लक्स जेज हो रहा है लेकिन प्लॉब करने से फ्लक्स आहिसता चेंज हो जब हम यह से मूव करते हैं तो भी फ्लक्स चेंज होगा गया जिया दा तीजी तो how fast something happens उसके लिए एक word use होता है वो word है rate मेरे जब मेरे मोड़के हो रहे है तो flux change हो रहे है लेकिन कितना तेजी सी change ओर है how fast the flux is changing तो उसके लिए वर्डरे रे रे तो change of magnetic rate means how fast something is happening so how fast the magnetic flux is changing this is called rate or change of magnetic flux तो जब हम magnet को slow move करते हैं तो ये rate कम है तो EMRB कम है जब हम magnet को तेजी से move करते हैं flux change करता है ज्यादा तेजी से यानि उसका rate high कोई चीज ज्यादा तेजी से होती है happens fast which says rate high है तो rate or change of magnetic flux हाई है देखें EMRB large यानि जैसा rate or change of magnetic flux होगा वैसे ही EMRB induced हो ठीक है यानि अगर rate or change of magnetic flux कम है slow move हो तो EMRB कम rate or change of magnetic flux हाई है तो EMRB ज्यादा तो यानि rate ज्यादा है तो EMRB ज्यादा है rate कम है तो EMRB कोई सा प्रपोर्शन है तो यह हमारा लोग है यानि यानि जब रेट हाई है तो मगने विल्शन लोग है तो यह मैं भी कम इंड्य चेंग प्रपोर्शन है ज्यादा है तो यह ज्यादा प्रपोर्शन इस वह धिंप्रशन है तो रेट्छोग के डायर प्रपोर्शन है तो यह आफ सब्सक्राइब करने लगता है और एक मैगनेट को आप यहां से ड्रॉप करते हैं यहां यहां इस पोजीशन पर था तो यहां इस पोजीशन पर था तो गयलवानो मेटे के डी वही किलोन मेटाऊ जब यहां पोंचते है तो इसकी डीन कैसी हो तो दो तरह के चेंज आए एक तो जो जो मैगनेट लिचे गिरते नेचे गिरते स्पीड इंक्रीव होती यहां पास्ट होगा तो जितना मैगनेट नोट करीब और यह तो अब दू जा रहा है तो हमेश्च प्रीडिंग गिए तो दूर होगी तो रीडिंग उपसित होगी और फीज ने की मुझमेट। होगी फ्लक्स रेट और चेंज उतना हाई होगा ठेक है यह में हुतनी लाज होगी राइट अच्छा जी नेक्स वी आर गोई डिस्केस लेंज इसला एक्शली शाहिद एक बच्चा जो शुरू से यह चैप्टर पढ़ रहा है उसके जैन में क्वेस्टन आएगा यहार यह मै इसका जवाब इस लौ में अच्छा इसकी लौ की स्टेट्मेंट पहले समझ नहीं आधी जब पढ़े हैं पहली दफार ठीक है लेकिन थोड़ी से इस्प्राइशन के बास समझ आएगी और यह पूरी रीजन भी समझ आएगी इसकी स्टेट्मेंट है डाइक्शन ओव अच्छ आज तू आपोस दा कॉस्ट प्रड्यूसिंग विए रिपीट कर दो लिखे तो ही डायरेक्शन ओफ इंड्यूस फीड इस सच आज तू आपोस दा कॉस्ट प्रड्यूसिंग इसकी समझ नहीं अच्छ लास्ट जो फोर वर्ट यह फाइवर्ड अमन्य लग जाएगा वह यह है तू अपोस दा कॉस्ट प्रड्यूसिंग इट यह उसी कोस को अपोस करना जिसकी बज़ा से वह प्रड्यूस हो रही है अच्छा समझ नहीं है चले ट्राय करतें वह देखें मेटा यह एक को यह मैगनेट को हम इसके पास लेकर आरे हैं यह उससे कहा कि flux change होगा यहां flux increase हो रहा करीब लेकर आरे है दूर लेकर जाने flux decrease flux change होने से इसमें current आएगा induced current पूरा circuit नहीं बनाया हुआ circuit complete है वह गिल्वानों मेटर यह बल्ब लगा हुआ है जब सिर्फ समझाने के लिए circuit इतना बनाए तो current आएगा और किसी हमने तो पिछले चैप्टर में पढ़ा है कि किसी भी क्वाइल में current आए तो magnet बन जाए थी और इसके पोल्स भी होंगे यानि इंड्यूस्ट current जब इसमें current induced होगा current आएगा induced current तो यह magnet बनेगे इसकी magnetic field है तो induced current की वज़ए से जो magnetic field हाती है उसे कहते है induced field राइट इन दोनों में induced field हाई पहली बार जो underline की जो नहीं समझा रही थी induced current की वज़ए इन में current induced होगा उसकी वज़ए से यह magnet बनेगी magnetic field होगी उसे induced field कहेंगे और रहा है कि induced field हमेशा उस cause को oppose करती जोसे produce कर दी अगर इस situation में देखें तो इसके अदर current आने की reason है इस नोर्थ पॉल या magnet का करीब होना तो यानि यह magnet नोर्थ पॉल करीब हो रहा है तो यह उससे oppose करेगी lenses यानि repel करें तो repel कैसे कि अगरी नोर्थ पॉल आरह। तो फिर यहान नोज पॉल ओगा इंड्यूस पर दूसरी तरह आटमेटिक नी क्योंकि नोर्थ नोर्थ पॉल हो गया तो इससे करेगा ना रपैल दूसरी तरह हो और सिमिल अगर यहां आ रहा हो तो पिर यहां जाना यानि सेम जो यहां पोल करीब आरे वो यहां पोल इंड्यूस होता है रिपेल करेगी और यहां यानि हम मैगनेट को दू ले जा रहे हैं तो यह अपोस करें से दू जानी देगी अट्रेट करें अपोस करें यानि जब मैगनेट को करीब लेकर आ रहे हैं तो वो करीब नहीं यहां पर साउथ पॉल प्रोड्यूस होगा पूर आटोमेटिकी दूशे दर नौट पॉल अच्छा पॉल कब चेंज होती है दो कोईल्स पे जो करंग चेंज हो जी तो इससे फिर वह एक बात पूरूफ होती है कि मैगनें के करीब आने पर नौट पॉल के करीब आने पर जो क या यह भी मेगनेंट बनेगी यह पेल करेंगे अब खोगा चैफट के दू लेगा जाने तो ट्रेट यानि दूनों मर्तबह मूव्मेंट को कृईब आने की मूंट को पॉस्ट कर दी उससे होगा क्या कि जो हम मेगनेंट को मूव करने है काना अटिक जिन मूव आ का राट पुछ कहें तो आपकी energy क्या होगी movement की कम होगी ना kinetic energy कम तो हमने पढ़ा है energy can neither be created or be destroyed, not increase or decrease but can only be changed from one form to another form kinetic energy or mechanic energy कम होगी वो जा किदर रही है वो ही इनके अंदर जो electrical current आ रहा है electrical energy में convert हो रही है energy can neither be created ना kinetic electrical energy मुफ्त में नी हम शुरू से करें ड्यूस हो रही है मुफ्त में आ रही है actually मुफ्त में तो कोई नहीं आ सकती यह लेक्टिक एनरजी आ कहां सरी तो यही जो इसकी movement में energy based होती उसकी kinetic energy mechanic energy उसी को convert किया जा रहा होता है यारी वही convert हो रही है थे electrical energy right तो बेटा इसी की movement की energy electrical energy में ठीक है यह चैप्टर हाफ हो गया हुआ है झाल झाल